आज हम आपको शाही लज़त में बताने जा रहे हैं चीले लेकिन अंडे और आटे का चीला जो हमारे दर अकसर ब्रेक्फास्ट में बनता है ठीक है इसका में एक तरीका बता रही हो आपको आप इसके साथ बहुत सारे वेरेशन कर सकते इसके अंदर आप वैजिस डाल सकते मै आपको चीज वाला भी बनाकर बताऊंगे इस प्रेट चीज लगा कर चीज वाला बना सकते हैं लेकिन हमारे माद हम इसको चाय के साथ प्लेन बनाते तो आज मैं सोची कि हम आपके साथ यह शेर करें मैंने छे अंडे लिए हूं देख आपके सामने रखे हुए ठीक है और म आपके दर को इशू है था प्योर घीना यूस करें और यूस करें बटर यूस करें वह आपकी मर्जी है हमेशन मैं आपको बताती हूं कि सिर्फ एक चीज मैं तरीका बता रही हूं अगर आपके दर नहीं चलता तो आपका कुछ और ऑप्शन कर ले ठीक है तो मैं आगे प्शोल कि डाल देंगे पैप में 1 थिस्पून जितना दालूंगी तो था ज़्यादा ही तरीक बहुत कम ना दालएंगे हम और इसको च्छे से बिट कर लेगे यह अभी इसको चाही के साथ जो दूद्पत्ती वाली चाही होती है उसके साथ इचीले खाते हम तो आज मैं ब के साथ शेयर करूं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मुझे आप लोगों की बहुत ज़रूरत है और आपके में मेरा चैनल अच्छा है तो लाइक पटन को प्रेस कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंज को म इसके बाद देख मैंने एक कप वाटर की पूरा एक कप नहीं तालूंगी कभी हमको दालना तो थोड़ा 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 टू टेबल स्पून जितना दाल कर देखना है और मिक्स करते जाना है पाके वह चीज बराबर बने अगर एक दम से पानी दाल देंगे तो बहुत आप क्यों है देखो ठीक है छेंडे में एक कप से थोड़ा पानी बच चुका है एक बड़ा कप बाके सब लग चुका है यह पानी इसमें हो चुका है अभी इसको थोड़ा हम तॉबर करके 10 मिट्स के लिए रख देते है एक हम आप भी एदेखा है यह अभी भी थीक है, इतना थीक हमको चाहिए ही नहीं, अब इसमें हमको पूरा half cup जितना और water लगेंगा, मैंने जो आपके सामने दाल दी, यह आटे के चीले, एकदम healthy चीले, इसमें हमने जरा भी मैदा नहीं दाले, ठीक है, यह देखो, देखो हमें मारा पैन गरम हो चुक जाए है, राउंड राउन फिरा दूली, देखो, कितना बड़ा चीला बन गया आप देखरें, यह देखो, यह हम सादा चीला बना कर आपको बताएंगे, और एक चीज वाला चीला बना कर बताएंगे, आप इसको चाहिए, आपको अगर इसमें वेजिस डालना है तो आप इसमें वेजिटेबल भी दाल सकते हैं, जो भी दालना हो, अब यह क्या है, हमने दाल दिये, जब हम अपने आप यह छूट जाएंगा, इसको बहुत जादा यह ने लगए, आपको दाल के छोड़ देना है, यह देखो, कितना चलाल कलर हो गया, और गी भी एक दम कम, हमने स अब इसमें जल्दी से दूसरा दाल देगे, ठीक है, इसको ऐसा ही करके हम पूरा स्प्रेड कर लेंगे, यह देखो, एक त्रीक है, एक दो आपके हाथ से जारा खराब हो जाएंगे, अगर इसा थोड़ा बच गया, तो थोड़ा थोड़ा दाल कर इसको ऐसा स्प्रेड कर पूरा अखा, ऐसा चिला बना देना है, अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, बिचो बीच, अभी ने थोड़ा पल्टा देंगे इसको उसके बार, पीचेज हमने प्योर घी लगा दिये थे, अब इदर से थोड़ा प्योर घी दालेंगे, बहुत जादा नहीं, से ब्रशिंग करेंगे हम पे खुचें, अब इसको पल्टा दिये, अब पल्टाने के इसको, अब प्लटाने के बाद हम क्या करेंगे, इससे थोड़ा चीसपन नेकालेंगे और बीच में डाल देंगे, ज्यादा नहीं लेंगे बिच स्परेड रज़ा प्युचिंए मेल देंगे, लेके लिए है कि चीज वाला पिला हमारा रेडी हो गया है अब ये बैक साइड से हम टून कर लें अच्छे से दोनों तरफ से ये भी हमारा अराम से रोल बन जाए ये देखो हमने दूत पत्ती वाली चाय लेली ये लेली अब इसको हम आप देख रहे कितना चीज मेल्ट हो र ठीक है आप लोग भी ऐसा बनाना और मुझे बताना एक ऐसा बना था अला पिस